अमेठी पूलिस अक्सर अपने नितने कार नामों से सवालों के घेरे में खड़ी रहती है जीले के कप्तान बदलते हैं लेकिन अमेठी पूलिस की कारेशैली नहीं बदलती योगी सरकार की लाग कोशिशों के बावजूद भी पूलिस की कारेशैली में बदलाव देखने को नहीं मिल रहा है ताजा मामला शीव रतनगन स्थाना शेतर के इनोहा चोकी का है नई S.P. को खुश करने के चकर में चोकी इंचास द्वारा पूचताश के दोरान यूवक की पूलिस अभिरक्षा में तब्यत मिगड़ गई पूलिस के अनुसार मृतक यूवक राम ओतार शातीर अपरादी है उसके उपर चोरी आदी के कई मुकदमे दर्ज हैं जिसको चोरी के सिलसिले में पूचताश के लिए लाया गया था अचानक सीने में दर्ध होने लगा जिसको सिहुपूर CFC में भरती कराया गया जहां इलाज के समय उसकी मोत हो गई मुरीतक युवक शीव रतन गंच कोत वाली शित्र के बिखारी पूर पनहोवा गांका है सुतरों के अनुसार दो दिन पहले पूचताश के लिए इन्होंना पूलिस मुरीतक युवक को चोंकी ले गई थी चोंकी परभारी की पिटाई के कारण पूलिस अभिरक्षा में युवक की मोत हो गई है पूलिस युवक को मुरीत अवस्था में CSC सिहुपूर ले कर पहुची थी CSC के चिकिसक सुनिल चोधरी ने अस्पताल पहुचते ही युवक को मुरीत गोशित कर दिया मुरीत की शिनाकत राम अवतार पासी निवासी बिखारी पूर मजरे पनहोवा के रूप में हुई है इन होना पुलिस मामले पर परदा डालने में जुटी हुई है सीओ तिलो इस सही मोहन गंज पूरसत गंज जायज वर शीवरतन गंज पूलिस बल के साथ मोके पर बड़ी संख्या में पूलिस वल पहनात कर दिया गया है वही मृतक के परिजन राम अभिलाश का आरोप है कि पूलिस पकड़ लेकर गई थी ठाने ले जाकर मारा पीचा गया जिसके कारण मोत हो गई वही लोगों का माना है कि अमेची की नई एसपी ख्याती गर्द को खुश करने के चकर में चोकी इंचास द्वारा यूवक से जबरजस्ती अपराद को पूल करवाया जा रहा था जिसके कारण यूवक की मोत हो गई हाते सुना है कि तुका पता चला आज हाथ पता चला कि यह सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर बेल आइकन को दबाए